दोस्तों कैसे हैं आप? आज की वीडियो में मैं आपको सर्किट बोर्ड में लगे हुए कंपोनेंट को टेस्ट करना सिखाऊंगा। सर्किट बोर्ड कोई सा भी हो सकता है, लेकिन कंपोनेंट Testing का काम बिल्कुल सेम रहेगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ सर्किट यहाँ पर लिए हुए हैं, बट कंपोनेंट Testing का जो प्रोसेस रहेगा सभी में एक जैसा रहेगा। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा, अगर आप इस फील्ड पे बिल्कुल भी अनजान हैं या फिर बिल्कुल भी नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को बिना स्किप किए अगर आप देखेंगे तो मैं गारंटी देता हूं कि आप कभी भी कंपोनेंट Testing की जो प्रोसेस है कभी भूलेंगे नहीं। अगर आपको ऑलरेडी ये सब पता है तो ये वीडियो आपके किसी भी काम की नहीं है, इसे आप छोड़ सकते हैं। वीडियो सिर्फ मैंने लर्निंग पर्पस के लिए बनाई है ताकि आप लोगों को बेसिक नॉलेज हो सके। अब यहाँ पर आ, कोई भी सर्किट बोर्ड ले लीजिए, उनमें Components के अगल बगल में कुछ लिखा होता है। अगर आपको कंपोनेंट की जानकारी नहीं है तो वो ही सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा। बिल्कुल आ, ये चीज़ आपने ध्यान से देखनी है। आप लोगों से एक शिकायत भी है मुझे कि आप लोग वीडियो को देखते हैं, सीखते हैं, भाई आपको फ़ायदा भी होता है, बट आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ भाई, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। व्यूज़ से उतना कोई वो नहीं रहता भाई। व्यूज़ अगर आपके दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख भी आ जाए ना, अगर उसमें लाइक ना हो तो फिर कोई मतलब नहीं रहता है। लाइक से ये पता चलता है कि आपको वीडियो कितनी पसंद आई, इसीलिए वहाँ पर आप एक लाइक छोड़ के आगे ज़रूर देखिएगा, या फिर लास्ट में लाइक कीजिए, वो आपकी मर्जी है, बट लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप किसी भी सर्किट बोर्ड को ले लीजिए, वहाँ पर किसी भी कंपोनेंट के अगल बगल में कुछ वहाँ पर कोडिंग लिखी होती है, कोडिंग या फिर आप कह सकते हैं उस कंपोनेंट को शॉर्टकट में लिखा होता है उसका नाम। आ, वही मैं आपको पहले याद दिलवा दूं और ये ये नोट करवा लूँ। अगर आप इस कंपोनेंट के बगल में देखेंगे तो सी लिखा हुआ है, यानी कि ये Capacitor है, ठीक है। सी बोले तो Capacitor. लास्ट में एक डायरी में मैं आपको नोट करवा के लिखवाते भी रहूँगा, अभी आप यहाँ पर सिर्फ समझिए। सी बोले तो Capacitor, डी देखिए, डी बोले तो डायोड। ये नंबर्स लिखे हैं वन टू थ्री फोर, ये छोड़ दीजिए, ये सिर्फ इसके नंबर्स लिखे हुए, कितने नंबर की ये डायोड है, कितने नंबर का ये है। आ, ये डायोड के अंदर के नंबर का नहीं है, ये जो डी वन लिखा है ना, ये डायोड के अंदर का वन नहीं है, डायोड का नंबर कुछ और है, बस ये Components की संख्या लिखी होती है, तो आ, उसको आप स्किप कीजिए। बस सी डी ई बी ये जो ये लिखा है यही देखना है आपने। सी बोले तो Capacitor, डी बोले तो डायोड, और आर बोले तो Resistance, you बोले तो आईसी, और ये क्या है, ये बगल में सी लिखा है तो ये है आपका Capacitor. Capacitor के बहुत सारे टाइप होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट होता है और पीएफ टाइप होता है, आ, ये भी Capacitor की ही श्रेणी में आता है। आपको मैं दिखाऊं, ये वाला, ये, ये लाल रंग का एक सौ चार नंबर का ये, ठीक है, ये भी Capacitor ही होते हैं। बस उसके बगल में आपने लिखा हुआ देखना है कि ये क्या है। अगर आपको समझ में नहीं आता है कंपोनेंट क्या है तो जस्ट उसके बगल में देख लीजिए। अगर आपको पता नहीं है कि ये कंपोनेंट क्या है तो इसके बगल में वैसे यहाँ पर एल लिखा हुआ होना चाहिए था, बट इसमें नहीं है। हाँ देखिए, इसके जस्ट नीचे लिखा है एल, ये देखिए Coil के नीचे एल लिखा हुआ है। तो आ, आ, आपको यही चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। यहाँ पर एक चीज़ कभी कभी ऐसा भी होता है ना दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, आर लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पर ये जेनर डायोड लगी हुई है। तो कुछ कुछ यहाँ पर ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है कि Resistance तो आपका ऐसा दिखेगा नहीं, तो ये है जेनर डायोड, इसके बगल में आर भले लिखा हुआ लेकिन ये ये, ये है एक जेनर डायोड। आ, वैसे ही यहाँ पर और भी कुछ विशेष कंपोनेंट आपको दिखाना चाहूँगा। हाँ, ये सॉकेट, इसके बगल में सॉकेट लिखा ही है, बाकी ये आपका यहाँ पर कनेक्टर लगेगा। मैं आपको सबसे पहले इसी की कोडिंग लिखवा देता हूँ, जो जो Components आप यहाँ पर आ, देख रहे हैं। सबसे पहले मैं आप बात करूँगा Capacitor की, जो यहाँ पर मेन कंपोनेंट है। सी बोले तो Capacitor, ठीक है, सी बोले तो Capacitor, और डी से है डायोड, सॉरी डी से है डायोड, और आर से है Resistance, और यू से है आईसी, ठीक है। और जेनर डायोड के बगल में कभी कभी लिखा होता है जेड डी, इसका मतलब है जेनर डायोड। एक चीज मैं और आपको बताना चाहूँगा, कभी कभी जेनर डायोड के बगल में डी भी लिखा हुआ रहता है, तो वहाँ पर आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है। और इसमें हाँ transistor, अगर सर्किट में आपके transistor लगा हो तो वहाँ पर आपको क्यू करके डिनोट किया जाएगा, transistor. और जैसे ट्रांसफार्मर है तो वहाँ पर टी टी लिखा हुआ मिलेगा, ट्रांस ट्रांसफार्मर। और कोई आ, कोई खास कंपोनेंट भी देखता हूँ मैं। हाँ, एल, एल तो बताया नहीं आपको, एल Coil, Coil. थोड़ा सा हो सकता है हिंदी राइटिंग में मेरी प्रॉब्लम आ रही हो, लेकिन आपको समझा रहा हूँ, मुंह से बोलते भी जा रहा हूँ, आप चाहे तो अपनी भाषा में वहाँ पर लिख सकते हैं या फिर इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। कभी कभी आपको सर्किट में optocoupler भी देखने के लिए मिलता है। optocoupler को ज़्यादातर आईसी ही वहाँ पर लिखा जाता है, optocoupler के बगल में आईसी लिखा हुआ मिलता है। और जितने भी यहाँ पर आपको मैंने बता दिए, ये सभी के सभी यहाँ पर कंपोनेंट के अगल बगल में लिखा हुआ रहता है, तो उनको किस नाम से आप बुलाएंगे, यानी कि जिस कंपोनेंट के बगल में सी डी आर वी ये सब लिखा हो ना, तो उस तरीके से आप उसका नाम वहाँ पर देख सकते हैं। ये यू है, ठीक है, ये यू है, वी नहीं है, ये यू है। आ, एक कंपोनेंट और है क्या हमारा, एम ओ वी, एक एम ओ वी या फिर जेड ओ वी होता है। एम ओ वी के नीचे ज़्यादातर एम ओ वी लिखा हुआ मिलेगा और जेड ओ वी के नीचे जेड ओ वी या फिर वी आर, वी आर इसका मतलब है वेरिस्टर, ये प्रोटेक्शन के तौर पे लगाया जाता है सर्किट पे, तो इसके बगल में आपको वी आर लिखा हुआ मिलेगा। जहाँ पर वी आर मिले वहाँ पर एम ओ वी या फिर जेड ओ वी आप लगा सकते हैं। बस आपको खास खास मैंने जो भी है वो Components यहाँ पे बता दिए हैं, आप चाहें तो यहाँ पर नोट कर सकते हैं। आ, सभी कंपोनेंट के आपको पता चल गए। अब चेक कैसे करते हैं मैं आपको ये बताता हूँ। सबसे पहले टेस्ट करने के लिए मल्टीमीटर कोई सा भी आपके पास हो तो चलेगा। मेरे पास ये वाला भी है, ये वाला भी, इसकी डिस्प्ले थोड़ी सी बड़ी है तो यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। मल्टीमीटर को आपने बजर की रेंज पे रख लेना। अगर आपके पास ये मल्टीमीटर है तो यहाँ पर एक बजर की रेंज है, उस पर आप इसको सेट कर लीजिए, लेकिन इसमें बजर की रेंज इस तरफ को है। और प्रोब्स हैं कॉमन पे और वी ओम्स पे होनी चाहिए। देखिए बजर रेंज पे है। और यहाँ पर एक ख़ास बात है, यहाँ पर आपको जीरो पे यहाँ पर होना चाहिए, बिल्कुल एक्यूरेट जीरो यहाँ पर होना चाहिए। अगर आपको ओम्स गड़बड़ आ रहे हैं तो उसको आप एक बार सही कर लीजिए, जीरो पे बिल्कुल होना चाहिए, वरना वैल्यू बिल्कुल गड़बड़ हो सकती है। जीरो पे इस तरीके से आना चाहिए। ये सब कंप्लीट हो गया इस तरीके का मल्टीमीटर, तो यहाँ पर रख लीजिए बजर में। बजर में क्या क्या हमारे चेक होते हैं? बजर में हमारे जो भी Coil होती है, Coil चेक होती है, आप चाहे तो नोट भी कर सकते हैं, मैं बोलते रहूँगा लिखते लिखते, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, बजर पर हमारी Coil चेक होती है, Coil हमारी जो है बजर पे चेक होती है, आप लिख सकते हैं आगे, Coil हमारी बजर पे चेक होती है, ट्रांसफार्मर बजर पे चेक होता है, transistor बजर पे चेक होता है, transistor यहाँ पर भी चेक होता है, बट इससे बेटर है बजर पे चेक करना। transistor बजर पे चेक होता है, zener diode बजर पे चेक होता है, आईसी हमारी बजर पे चेक होती है, Resistance अगर कम वैल्यू की हो तो बजर पे चेक होती है, और ज़्यादा वैल्यू की यानी कि 100 ओम 200 ओम से ऊपर की हो तो आप Resistance की अलग यहाँ पर यहाँ पर देखिए इकाई रहती है, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इस वाले मल्टीमीटर में ये 200 से लेके 2000 के तक ये Resistance की रेंज है, ये स्पेशली Resistance के लिए यहाँ पर होती है रेंज। तो Resistance के लिए अलग रेंज मैंने आपको बता दी। और डायोड को हम बजर पे चेक करते हैं, Capacitor को हम बजर पे चेक करते हैं। और Capacitor की अगर कैपेसिटी आपको चेक करनी हो तो कैपेसिटी के लिए आपको एक कैपेसिटी वाला मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। Capacitor को वैसे अगर शॉर्ट है या फिर नहीं, ये चेक करने के लिए बजर में चेक किया जाता है। वेरिस्टर की बात करूँ तो बजर में चेक किया जाता है। और लगभग लगभग निन्यानवे प्रतिशत जो Components होते हैं उनको बजर की रेंज में चेक किया जाता है। इसलिए मल्टीमीटर का जो मेन पार्ट होता है ये बजर की रेंज होती है, इसमें लगभग सारे Components हमारे चेक किए जाते हैं। अब चलिए चेक करना स्टार्ट करते हैं। अगर दोस्तों ऐसा आपको किसी ने पहले कभी सिखाया हो तो यार कमेंट करके ज़रूर बताएगा। मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से आपको कोई सिखाता होगा, इसलिए हमेशा बोलता हूँ यार प्यारा सा एक कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, वही मुझे चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए आपके फीडबैक के रूप में।
यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आ, मैं स्टार्ट करता हूँ capacitor से, क्योंकि यहाँ पर सीरियल वाइज इसको रख देता हूँ साइड पे। अगर आपके पास आपने लिख लिया हो तो अच्छी बात है, नहीं लिखा हो तो अभी एक बार आप लिख सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट बेटर रहेगा कि स्क्रीनशॉट आप ले लें। आप capacitor को चेक करते हैं। Capacitor की Testing से लेके आगे को चलते रहता हूँ और capacitor के बारे में भी बताते रहता हूँ। Capacitor का जो काम होता है वो होता है वोल्टेज को स्टोर करना। अभी सर्किट में कभी वोल्टेज आपकी अब जैसे आपको पता है ना एसी में वोल्टेज फ्लैक्चुएट रहती है, अप डाउन अप डाउन होते रहती है, तो capacitor क्या क्या करता है, capacitor से पहले डायोड लगी होती है, रेक्टिफायर उसको रेक्टिफाई करके डीसी बनाता है। उसके बाद capacitor में सर्किट में जगह जगह capacitor लगे होते हैं, हर जगह की वोल्टेज के लोड को मेंटेन करने के लिए। वोल्टेज जो उसके अंदर स्टोर रहती है, कहीं पे वोल्टेज कम पड़ जाती है ना, तो capacitor के अंदर की जो वोल्टेज स्टोर रहती है वो सर्किट को प्रदान करता है। इसलिए capacitor को फिल्टर भी फिल्टर भी बोलते हैं, capacitor को फिल्टर भी बोलते हैं। तो capacitor एक तो वोल्टेज को शुद्ध करने का काम करता है, डीसी को प्योर करने का काम करता है, और दूसरा कैपेसिटी यानी कि वो लोड को उठाने का काम करता है, वो आपके सर्किट के लोड को बनाए रखता है। इसलिए आपने देखा होगा कभी-कभी सर्किट में capacitor वीक पड़ जाते हैं तो होता क्या है, वोल्टेज कम पड़ने लगती है। वही होता है, capacitor चेंज करने से सब कुछ सॉल्व हो जाता है। अब बात करते हैं capacitor के बारे में, आपको टोटल बता दिया। सर्किट में capacitor सही कंडीशन में होते हैं तो वहाँ पर आपको कैसी कंडीशन देखने के लिए मिलेगी मैं आपको बताता हूँ। ये एक इस चलिए से मैं चेक करता हूँ, किसी में भी चेक कर लेते हैं हम। आ, जैसे एक capacitor है, सर्किट में अगर सही कंडीशन में होगा तो मल्टीमीटर में बजर की रेंज में देखिए कुछ इस तरीके से वैल्यू आएगी। एक फिक्स वैल्यू नहीं रहेगी, घटेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, या फिर मैक्सिमम में रह जाएगी, या फिर मैक्सिमम होके मिनिमम में आ जाएगी। ठीक है, इस तरीके से। आ, अगर मैं सही capacitor की बात करूं, चलिए एक सर्किट से खोल के दिखाता हूं मैं capacitor आपको। आ, बिल्कुल आ, सही वाला capacitor दिखाना चाहूँगा ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। ये capacitor है, अगर इस बिल्कुल सही रहता है तो इसकी वैल्यू कुछ इस तरीके से होती है। देखिए एक बार बीप दे सकता है लेकिन लगातार बीप नहीं देना चाहिए। देखिए एक बार बीप दे सकता है और सॉरी ये हिल गया। देखिए ये capacitor की वैल्यू इस तरीके से आती है। ये देखिए एक पे आ गया। ठीक है, अब मैं आपको और दिखाता हूँ। चलिए इस तरीके से देखते रहिए, इस तरीके से, और फिर एक पे आ जाएगा। फिर उसको उल्टा करता हूँ, देखिए बीप मारी, उसके बाद वोल्टेज सॉरी इसकी जो वैल्यू है वो घटी बढ़ी, उसके बाद एक में आ गई। ये बिल्कुल सही capacitor की पहचान होती है। अगर किसी capacitor की दोनों लेग पे लगातार आपको इस तरीके से बीप मिल रही है, लगातार बिल्कुल लगातार रुक नहीं रही है, और वहाँ पे जीरो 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 लिखा हुआ आ रहा है, तो वो capacitor आपका बिल्कुल ख़राब है और शॉर्ट है। ठीक है, शॉर्ट है वो। तो मैंने आपको बता दिया सही और ख़राब capacitor की पहचान।
जैसे यहाँ पर सर्किट में बहुत सारे Capacitor लगे हुए हैं, मैं उनको चेक करना चाहूँगा। तो देखिए सर्किट में लगे लगे यहाँ पर इस तरीके से वैल्यू बता रहा है। अगर आपको मैं यहाँ पर दिखाऊं पाँच सौ बहत्तर बता रहा है, उसके बाद एक नहीं आ रहा। सर्किट में जब आप लगे लगे किसी भी कंपोनेंट को टेस्ट करते हैं तो वहाँ पर बहुत बड़ा डाउट आ जाता है, क्योंकि सर्किट में पूरा ये सभी कंपोनेंट से मिलकर सर्किट बना होता है। तो ये Capacitor किसी और कंपोनेंट की वजह से भी कभी-कभी शॉर्टिंग दिखाता है। कभी-कभी यहाँ पर आपको एक चीज़ बता दूँ, अगर आप किसी भी Capacitor को चेक कर रहे हैं सर्किट में, अगर वहाँ पर वो लगातार बीप मार रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका Capacitor ख़राब है। Capacitor सर्किट में पैरेलल पे लगा हुआ रहता है, कभी-कभी वो आईसी और डायोड्स की वजह से भी वहाँ पर शॉर्ट बताता है। इसलिए हमेशा सर्किट से किसी भी कंपोनेंट को निकाल के ही चेक करना है अगर आपको उस कंपोनेंट पे डाउट होता है तो। आप बहुत ही आसानी से किसी भी शॉर्टिंग को या फिर किसी भी फॉल्ट को आसानी से पकड़ पाएंगे। तो मैंने आपको बता दिया Capacitor की वैल्यू किस तरीके से वो दिखाता है, बस शॉर्टिंग नहीं देना चाहिए Capacitor के बारे में। अब करते हैं Resistance की बात। जैसे कि सर्किट में, वैसे सर्किट में लगे लगे आप Resistance को चेक कर सकते हैं। Resistance ज़्यादातर सीरीज में लगे हुए रहते हैं ज़्यादातर। तो जैसे ये Resistance है, चलिए इसकी Testing करके दिखाता हूँ, यहीं पर पता चलेगा कि इसकी वैल्यू क्या है। सबसे पहले आपने बजर मोड में चेक करना है। बजर मोड में अगर एक्यूरेट वैल्यू नहीं आती है तो उसको ऊपर करके चेक कीजिए। जैसे कि यहाँ पर 144 दिखा रहा है, तो अभी भी हम सेटिस्फाई नहीं है कि ये, ये 144 ओम्स का ही है। इसको हम 2 किलो ओम्स पे रखेंगे, 2 के बोले तो 2 किलो ओम्स, तो 2 किलो ओम्स पे रखेंगे। अब देखेंगे इसकी वैल्यू इधर पे क्या बता रहा है, तो ये भी 140 ही बता रहा है। इसका मतलब 140 ओम्स का ये Resistance है, ये वाला Resistance 140 ओम्स का है। अब हम दूसरे Resistance को चेक करेंगे। देखिए इतने सारे सेक्शन क्यों हैं Resistance के, यानी कि इसमें ही बता देता हूँ इतने सारे सेक्शन क्यों हैं। देखिए Resistance की अलग अलग वैल्यू होती है। Resistance सर्किट में प्रतिरोध का काम करते हैं। मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, Resistance की इतनी वैल्यू क्यों होती है, आप थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। दो सौ से लेके 2000 किलो ओम्स तक के यहाँ पर क्यों पॉइंट्स दिए गए हैं। हर Resistance की अलग अलग वैल्यू होती है। कोई Resistance यहाँ पर 200 ओम्स से ऊपर की रहेगी तो इनमें चेक होगी और 2000 किलो ओम्स तक रहेगी तो यहाँ पर चेक होगी। जितने भी ये सेक्शन है तक होते हैं, या यहाँ पर 200 ओम्स तक की Resistance चेक होगी, यहाँ पर 2000 ओम्स तक की Resistance चेक होगी। फिर ओम्स से ऊपर का जो इकाई है वो किलो ओम्स आ गया। यहाँ पर 20 किलो ओम्स तक की होंगी, यहाँ पर 200 किलो ओम्स तक की, यहाँ पर 2000 किलो ओम्स तक की। उसके बाद फिर मेगा ओम भी होता है, इसमें 2000 किलो ओम्स बराबर 2 मेगा ओम तक की यहाँ पर Resistance चेक होंगी, सिर्फ तक होता है। यहाँ पर 20 किलो ओम्स तक का ही आप चेक कर सकते, उससे अगर 20 21 किलो ओम्स की है तो आप इधर पे चेक करेंगे। तो अब मैंने आपको ये बता दिया। अब यहाँ पर इस Resistance को हम रेंडमली किसी भी इसमें रख लिया, टू के पे ही चेक कर लेते हैं, अगर वैल्यू नहीं आती है तो ऊपर को हम कर लेंगे या फिर डाउन कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर ये जीरो जीरो बता रहा है, इसका मतलब ये बहुत कम वैल्यू का है। देखते हैं यहाँ पर, देखिए ये आपका एक ओम्स की Resistance है, यानी कि एक फ्यूज के लिए यहाँ पर इस्तेमाल करी गई है, एक एज ए प्रोटेक्शन।
चलिए एक को और चेक करना चाहूँगा मैं यहाँ पर, ये हरी वाली को, और मैं थोड़ा सा क्लोज दिखाऊँ तो बेहतर होगा। चलिए आप चेक करते हैं। यहाँ पर ये 690 बता रहा है, मैं अभी सेटिस्फाई नहीं हूँ, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा के देखता हूँ, दो किलो ओम्स पे रखता हूँ और चेक करता हूँ। ये यहाँ पर बता रहा है one point one five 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 eight के समथिंग, यानी कि ये 1.1 किलो ओम्स की यहाँ पर Resistance है, क्योंकि यहाँ पर हम के पे चेक कर रहे हैं, 1.1 किलो ओम्स की है। चलिए मैं और बढ़ाता हूँ, अगर इसकी वैल्यू थोड़ा सा अलग आती है तो उसको हम टॉप को मान के चलेंगे। 1.1, बिल्कुल वही, ये 1.1 किलो ओम्स की Resistance है। चलिए Resistance को हम यहाँ पे स्किप करते हैं। Resistance को आपको बताया। चलिए एक और चेक करते हैं, आपका थोड़ा सा डाउट और क्लियर करवा देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर चलिए इसी को चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर वन पॉइंट सेवन एट पे यहाँ पर जाके रुका, यानी कि 1.8 किलो ओम्स की है Resistance है। इसी तरीके से हम Resistance को चेक करते हैं। आ, अभी बहुत सारे Components भी हैं, मुझे लगता है कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इसके इसको दो पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर देता हूँ, दो पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ। मैं यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ और चेक करूँगा, मैं Coil को भी चेक कर देता हूँ, उसके बाद अगले पार्ट में मैं आपको अदर कंपोनेंट दिखाऊंगा। मुझे लगता है कि वीडियो पंद्रह मिनट से लंबी नहीं होनी चाहिए, वरना आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम या फिर हो जाएगा। शायद समय का भी सभी के पास अभाव रहता है। मैं Coil का बता देता हूँ। देखिए Coil अलग अलग शेप में हो सकती है सर्किट में। Coil इस तरीके की भी होती है, लेकिन उसके नीचे एल लिखा हुआ रहेगा। यहाँ पर ध्यान से रखिए, ये भी Coil है और यहाँ पर इस सर्किट में ये ट्रांसफार्मर की शेप में है, ये भी इसके नीचे एल लिखा हुआ है। तो काफ़ी लोग इसे ट्रांसफार्मर सोचते हैं, बट ये Coil होती है, इसके नीचे एल लिखा हुआ है। मैंने आपको बता दिया किसी कंपोनेंट को आपने सेटिस्फाई होना भाई ये कंपोनेंट है क्या, तो उसके नीचे जो कोडिंग लिखी है वो देख लीजिए, ये एल है, ये Coil है, ये Coil है और ये भी Coil है। मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए इस तरीके से कवर्ड है, इसके नीचे एल लिखा हुआ रहेगा, जैसे कि यहाँ पर कॉर्नर पर देख सकते हैं एल। जो भी Coil रहेगी उसके बगल में एल, एल लिखा है तो ये Coil ही है। आपको वो किसी भी शेप में मिल सकती है, Coil बहुत टाइप की होती है, इसलिए आप इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। और Coil को चेक कैसे किया जाता है, Coil को मैंने बोला आपको बजर के मोड में चेक किया जाता है। Coil को बजर के मोड में रख लो और Coil के दो पॉइंट होते हैं, Coil की दो लेग होती हैं, तो दोनों लेग पे आपको इस तरीके से रखना है और बजर मोड में आपको उसमें ज़ीरो ज़ीरो या फिर इस तरीके से बीप सुनाई देगी और Resistance आपको शायद एक दो तीन भी आ सकती है, लेकिन Resistance Coil की ज़ीरो ज़ीरो आती है और इस तरीके से बीप सुनाई देती है। ये Coil के सही होने की पहचान है, ये Coil के सही होने की पहचान है। अगर Coil में इस तरीके से बीप नहीं आती है तो आप समझ लीजिए आपकी Coil ख़राब हो चुकी है, Coil को हमने चेंज करना है। हाँ, Resistance का नहीं बताया। Resistance में जैसे कि यहाँ पर देखिए वैल्यू आ रहा है, Resistance में वैल्यू आ रहा है, ये तो आपका कम वैल्यू का है।
जैसे Resistance में ये कुछ ना कुछ वैल्यू आ रहा है, Resistance क्लियर कर दो बिल्कुल। Resistance का देखिए यहाँ पर मुझे लगता है ज़्यादा ओम्स की है। देखिए जैसे Resistance में यहाँ पर ट्वेल्व फिफ्टीन सिक्सटीन ये ओम्स की जो लग रही है resistance, kilo ohms, sorry kilo ohms की। यहाँ पर स्टेबल, अगर कभी भी कोई भी वैल्यू स्टेबल ना हो तो उस Resistance को बाहर निकाल के आपने चेक करना है। अगर कोई भी वैल्यू स्टेबल नहीं हो तो Resistance को बाहर निकाल के चेक करना है। जी, जैसे मैं सर्किट से बाहर निकाल दूँ Resistance, जैसे भी किसी भी Resistance में उसकी एक्यूरेट वैल्यू नहीं आती है तो आपको Resistance ख़राब माननी है। उसके बाद फिर आपने एक नई Resistance उसमें डालनी है। जैसे चलिए यही दिखा देता हूँ, देखिए कम वैल्यू की है ये आपकी नौ सौ पचासी, यानी कि वन किलो ओम्स की है, नौ सौ पचासी बता रही है। तो आ, जैसे Resistance की वैल्यू यहाँ पर आ गई, सपोज यहाँ पर ये वैल्यू नहीं आती है तो हमने दूसरे सेक्शन में चेक करना है, Resistance ही सेक्शन में बढ़ा के चेक करना है, वहाँ पर भी वैल्यू नहीं आती, फिर और बढ़ाना है, फिर भी वैल्यू नहीं आती, फिर बढ़ाना है। ये पूरे Resistance के मोड में पूरा हमने चेक कर लेना है। कहीं किसी Resistance के किसी भी सेक्शन में Resistance की वैल्यू नहीं आती है तो आपकी वो Resistance ख़राब हो चुकी है, उसके बदले आपने दूसरी Resistance लगानी है। आ, बाकी आपको Coil का बता दिया है। जैसे ये Coil है, ये टू कोर, दो कोर वाली है, दो पार्ट में है ये। तो इस Coil के यहाँ पर और यहाँ पर हमने चेक करना है। इसके जस्ट उल्टा करेंगे तो चार लेग होंगी, आ, एक कोर ये है और एक कोर ये है। इस तरीके से इसकी वैल्यू आती है Coil, Coil की, सॉरी बजर की रेंज पे। ये देखिए ये इसकी वैल्यू आ गई और ये इस कोर की वैल्यू आ गई। ये आपकी Coil बिल्कुल सही है। ऐसे चेक नहीं करना है, ऐसे चेक नहीं करना है, ऐसे कोई भी वैल्यू नहीं आती क्रॉस करके। तो एक कोर की वैल्यू ये है और एक कोर की ये है। तो इस तरीके से Coil को टेस्ट किया जाता है। जैसे कि एक और Coil का भी एग्जांपल आपको मैं दे देना चाहूँगा। ये जो सॉरी इस पर जो Coil लगी है ये, इसको भी इसी तरीके से आपने टेस्ट करना है। सही रहेगी तो बीप मारेगा, ख़राब रहेगी तो वो कोई भी वैल्यू नहीं देगा। ये सही या ख़राब की पहचान है। बाकी जितने भी Components हैं सभी मैं चेक करूंगा अगले पार्ट में। यहाँ पर तरीके से बताया है, इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है। वेट कीजिए दूसरे पार्ट का। अगर यहाँ पर बहुत कुछ सीखने के लिए मिला तो यहाँ पर एक लाइक तो बनता है, बाकी शेयर आप कर लीजिएगा और लोगों को सीखने के लिए मिल सके। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए टेक केयर।